नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपके अपने शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आई मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मंगलवार का दिन आ, वैसे तो हनुमान जी को समर्पित है। हनुमान जी की पूजा इस दिन की जाती है, प्रभु श्री राम की भी साथ में की जाती है, भोलेनाथ की पूजा भी की जाती है। लेकिन क्या आपको पता है सबको कि हनु मंगलवार का दिन हनुमान जी के साथ साथ गणपति बप्पा को भी समर्पित है, दोनों को ही समर्पित है। गणेश जी को भी समर्पित है मंगलवार का दिन, और क्योंकि उनको भी सिंदूर का चोला चढ़ाया जाता है उस दिन, और हनुमान जी को तो सिंदूर का चोला चढ़ाया ही जाता है। हनुमान जी की पूजा आराधना विशेष तौर से अपनी सारी परेशानियों, दुखों, कष्टों को दूर करने के लिए, आपके ऊपर किसी ने कुछ किया कराया है, आपके किसी भी प्रकार की कोई भी जन्म कुंडली में विघ्न बाधाएँ हैं, आपके किसी भी प्रकार का घाटा है, धन की हानि है, रिश्तों का बिगाड़ है, घर में कलह क्लेश है, वो सारी चीज़ों का समाधान हनुमान जी से मिलता है। लेकिन प्रथम पूज्य गणपति बप्पा से भी सारी समस्याओं का समाधान मिलता है। मैं हमेशा आपको हर वीडियो में लगभग यही बताती हूँ कि आप अपनी परेशानियों को दूर करने के लिए, यानी कि विशेष तौर से विवाह की अगर परेशानी चल रही है, बच्चों के विवाह योग नहीं बन पा रहे हैं, रिश्ता तय होते होते टूट जाता है, रिश्ता तय ही नहीं होता है, रिश्ते वाले आते ही नहीं हैं। आप सब जानते हैं कि एक उम्र के साथ रिश्ते आते हैं और कुछ थोड़ी सी ही बच्चों की उम्र बढ़ते ही रिश्तों का आना बंद हो जाता है, तब ज़्यादा मुश्किलें बढ़ जाती हैं और माता-पिता परेशान हो जाते हैं कि करें तो क्या करें, बच्चे उससे भी ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं कि करें तो क्या करें। ऐसे में जो लोग इस चीज़ को भुगत रहे होते हैं, जो इस चीज़ को लेकर चल रहे होते हैं, उनके मन की स्थिति जो होती है वो वही जानते हैं। दूसरे लोग चाहे कितना भी उपदेश दें इस बात को लेकर, लेकिन जो इस चीज़ को लेकर चल रहा होता है वही जानता है कितनी परेशानी वाली बात होती है। आप समाज में, लोगों में, पास पड़ोस में, जानकारों में बहुत एक क्या कहते हैं उसे कि थोड़ा सा हीन भावना महसूस करते हैं कि ये हमारे साथ क्या हो रहा है, सभी का सब कुछ अच्छा हो रहा है लेकिन हमारा ही क्यों नहीं हो रहा है। आपको उपाय बताना शुरू करती हूँ, उससे पहले एक छोटा सा निवेदन करना चाहूँगी कि वीडियो अगर आप बहुत प्यार से देखते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका एक छोटा सा सब्सक्राइब हमारी हौसला अफजाई करता है और आपका एक छोटा सा शेयर जो बिना खर्चे का है, जब किसी दूसरे का भला करता है तो वो कई गुना, कई गुना, हज़ारों गुना आपके पास वापस वही पुण्य आपको आशीर्वाद, भगवान के आशीर्वाद बन के लौटता है और आपके सारे काम बिगड़े हुए संवरना शुरू हो जाते हैं। अब आते हैं हम हमारे उपाय पर। आपको मंगलवार के दिन ये उपाय करना है, किसी भी मंगलवार को कर लीजिए। शुक्ल पक्ष का मंगलवार होगा तो बहुत अच्छी बात होगी। मंगलवार के दिन सुबह में आप इस उपाय को कर लें, आ, क्योंकि मंगलवार का हर उपाय सुबह में किया जल्दी अच्छा होता है या फिर सायंकाल को ही किया जाता है। आपको सुबह में कर लें ज़्यादा अच्छा है। नहा धो के शुद्ध अवस्था में आ, साफ़ कपड़े पहनकर इस उपाय को करें। आपको क्या करना होगा कि आपको पहले दिन ही इस बात का ध्यान करना होगा कि गणेश जी का मंदिर आपके आसपास होना चाहिए। गणेश जी का मंदिर आपके आसपास होगा, आपको सुबह वहाँ जाना है। जाकर आपको वहाँ पर गणेश जी का चोला चढ़ा हुआ होता है, जैसे हनुमान जी को चोला चढ़ाते हैं ना, वैसे ही गणेश जी को भी चोला चढ़ाते हैं। तो चोला मीन्स सिंदूर चढ़ाया जाता है। हनुमान जी को चमेली के तेल में सिंदूर डाल के और उनको लेपन किया जाता है, चढ़ाया जाता है, चोला चढ़ाया जाता है। और गणपति बप्पा को घी में सिंदूर डाल के और उनको चोला चढ़ाया जाता है, लेपन किया जाता है। आपको ऐसे ही गणेश जी के मंदिर में जाना है जिनको सिंदूर का चोला चढ़ाया गया हो मंगलवार के दिन। और वहाँ पर आप अपनी पूजा की कुछ सामग्री लेके जाएं गणेश जी को। देखिए, वैसे तो लड्डू अर्पित किए जाते हैं, लेकिन अगर आप समय से व्यवस्था मान लीजिए नहीं कर पाते हैं तो आप कोई बात नहीं, गुड़ आपके घर में होता है, गुड़ ले जाएं थोड़ा सा, वो भी चढ़ता है उनको। मोली ले जाएं, रोली ले जाएं और धूप दीप ले जाएं। ये सारी चीज़ें ले जाके आप गणेश जी की अच्छी तरह से पूजना पूजा करें अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए। बहुत एक आसान सा मंत्र भी है, श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः मंत्र है। और भी ज़्यादा अच्छे अच्छे मंत्र हैं गणेश जी के। अगर आपको कठिन लगते हो तो श्री गणेशाय नमः तो एक अनपढ़ से अनपढ़ व्यक्ति भी बोल सकता है, इसको आप कर सकते हैं। मैं आपको शुरू में बताना कहना भूल गई कि इस उपाय को माता पिता कर लें, घर में बड़े हैं वो, बड़ी बहन कर ले, बड़ी भाभी कर ले, बड़ा भाई कर ले, बड़ा घर का कोई भी इस उपाय को कर सकता है। अब आती हूँ वापस अपने उपाय पर कि आपको वहाँ से पंडित जी को कह के उनको जो सिंदूर का चोला चढ़ा हुआ है वहाँ से थोड़ा आपको सिंदूर लेना है, वो वो सिंदूर लेकर आपको घर आना है। थोड़ा सा सिंदूर किसी चीज़ में ले लीजिए, कागज़ में ले आइए, कोई बर्तन हो आपके पास तो छोटा सा उसमें ले आइए, कटोरी कोई छोटी सी, थोड़ा सा सिंदूर उनके चोला चढ़ा हुआ जो सिंदूर होता है वो लेके आपको आना है। पूजा करने के बाद वो सिंदूर लेके आप घर आ जाएं। घर आने के बाद सबसे पहले तो आपको उस बच्चे को तिलक लगाना चाहिए जिस बच्चे के विवाह में देरी हो रही है। देखिए, अगर बच्चा पास में ना हो तो फिर वो भी मैं आपको उसका भी तरीका बताऊंगी कि क्या करना चाहिए आपको। उस बच्चे को तिलक लगाएं, बेटा हो या बेटी हो, जिसके विवाह में देरी हो रही है उसको तिलक लगा दें। उसके बाद से आप उसी सिंदूर से एक स्वास्तिक बनाएं आपके घर के मुख्य द्वार पर।
एक स्वास्तिक बना दें चौखट के ऊपर। अब मान लीजिए चौखट के ऊपर अगर आपकी जगह ना हो स्वास्तिक बनाने की, तो फिर आप अपने मुख्य द्वार के दोनों साइड में दो स्वास्तिक बना दें। ये दो स्वास्तिक बना दीजिए। दो स्वास्तिक बनाने के बाद आपको गणपति बप्पा की वहाँ प्रार्थना करनी है अपनी मुश्किलों को हल करने के लिए, अपने बच्चों के विवाह की देरी को समाप्त करने के लिए। अब आप अगर बच्चा घर में है तो उसके तिलक आपने कर दिया, और अगर बेटा बेटी कोई पास में नहीं है जिसके विवाह में देरी हो रही है तो आप चिंता ना करें। और कई बार बच्चे लगवाते भी नहीं हैं तिलक, करवाते भी नहीं हैं, वो मानते भी नहीं हैं इन सब बातों को, वो कहते हैं कुछ नहीं है, फालतू की बातें हैं। तो आप ऐसे में क्या करें कि फिर बच्चों से किसी प्रकार की बहसबाजी करने से अच्छा है कि आप बच्चे का जो कमरा है उस कमरे में एक स्वास्तिक बना दीजिए। एक दक्षिण दिशा की दीवार को छोड़कर तीन दीवारों में से, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, ये तीन दीवारों में से जो भी दीवार हो उस दीवार पर आप एक स्वास्तिक का चिन्ह वहाँ बना दीजिए। और आप क्या करें कि मंगलवार से मंगलवार तक रोज़ाना थोड़ा सा घी में सिंदूर डालकर अपने घर से ही उस स्वास्तिक को रोज़ गहरा गहरा कर दीजिए। उसके ऊपर ऊपर अंगुली फिरा के रोज़ और उसको गहरा कर दीजिए। अगर चौखट पर हो तो चौखट पर, और बच्चे कमरे हो हो तो बच्चे कमरे में, और बच्चा घर में हो तो उसको एक तिलक रोज़ाना लगा दीजिए अगर लगवाता हो तो। ये काम आप मंगलवार से मंगलवार तक रोज़ाना एक बार करके देखें, आप देखेंगे कि गणपति, और रोज़ाना आपको गणपति बप्पा के आगे प्रार्थना करना है कि वो आपकी मुश्किलों का हल करें, सारे विघ्न बाधा दूर करें, जो भी बच्चों के विवाह में देरी हो रही है। आप देखेंगे तुरंत दूर होगी, एक मंगलवार से दूसरा मंगलवार ही नहीं आएगा और आपकी सारी समस्याएं हल हो जाएंगी। गणपति बप्पा हमेशा सारे विघ्न बाधा दूर करते हैं। आप एक बार विश्वास से करें इस चीज़ को। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें चैनल को, और कमेंट बॉक्स में श्री जय गणेश जरूर लिखें।